तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि आप यहाँ पे Ippb Bank का MICR code आप कैसे पता करेंगे। सो दोस्तों अगर अपने यहाँ पे India Post Bank का MICR code पता करना चाह रहे हैं तो दोस्तों आप कैसे पता करेंगे, क्योंकि दोस्तों कभी भी आपको यहाँ पे MICR code का नीड पड़ सकता है। सो दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं कि दोस्तों आप इजीली अपने MICR code को आप कैसे फाइंड करेंगे, कैसे आप देखेंगे। तो दोस्तों अगर आपको नहीं पता है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इस को एंड तक आपको स्टेप बाय स्टेप देखना पड़ेगा। आप इजीली अपने Ippb Bank का जो यहाँ पे MICR code है इजीली आप निकाल पाएंगे और फाइंड कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों हम आपको सब कुछ लाइव करके बताते हैं, लाइव करके दिखाते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपने India post payment bank application को इस तरीके से ओपन करना है। सो दोस्तों जैसे अपने India post payment bank application को इस तरीके से ओपन करेंगे तो अब आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आपका जो भी आप यहाँ पे पिन होगा अपनी पिन को आपको इस तरीके से आपको डालना है। सो दोस्तों जैसे अपने यहाँ पे पिन को आप इस तरीके से डाल देंगे तो दोस्तों आपको जो यहाँ पे Ippb Bank है इस तरीके से लॉगिन हो जाएगा। दोस्तों आप इसमें इस तरीके से लॉगिन हो जाएंगे। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आपको MICR यहाँ पे कोड पता करना है, MICR number आपको पता करना है। तो आप कैसे पता करेंगे, सिंपली आपको यहाँ पर एक ऑप्शन हो रहा है दोस्तों यहाँ पे मिनी स्टेटमेंट का। तो आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, आपको मिनी स्टेटमेंट पे क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक कर देंगे तो अब आपके सामने आपके Bank के जितने भी स्टेटमेंट है इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएंगे। जैसे दोस्तों मेरे Bank के जितने भी स्टेटमेंट है इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएंगे। तो अब आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन हो रहा है यहाँ पे पासबुक का, तो आपको पासबुक पर क्लिक करना है। जैसे पासबुक पर क्लिक कर देंगे तो अब आपके सामने आपको जो पासबुक है इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएगा। सो दोस्तों अब आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अपने पासबुक को आपको यहाँ पे डाउनलोड करना पड़ेगा। सो दोस्तों आप यहाँ पे 30 दिन का डाउनलोड कर सकते हैं, 60 दिन का डाउनलोड डाउनलोड कर सकते हैं, 90 दिन का डाउनलोड डाउनलोड कर सकते हैं और डेट वाइज भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, मतलब किस डेट से आप किस डेट तक आप अपने स्टेटमेंट को डाउनलोड करना चाह रहे हैं। यहाँ पे दोस्तों डेट वाइज भी आप निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हमसे क्या करेंगे, इनमें से दोस्तों आप किसी भी डेट पर आप डाउनलोड कर सकते हैं। हम थर्टी डेज का निकाल यहाँ पर डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो इस पर क्लिक करेंगे थर्टी डेज पे। इस पर हम जैसे क्लिक कर देंगे तो आपको नीचे यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, व्यू पासबुक का, इसका आप थर्टी डेट का स्टेटमेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर दोस्तों आप इसको डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है। तो दोस्तों हम डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। अब जैसे डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे तो अब आपके सामने इस तरीके से आपको दो ऑप्शन मिलेगा, पीडीएफ और यहाँ पे एक्सेल का। तो आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, आपको पीडीएफ पे क्लिक करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों हमसे क्या करेंगे, यहाँ पर हम पीडीएफ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हम जैसे पीडीएफ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो अब आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, कुछ सेकंड तक वेट करना पड़ेगा। कह रहा account statement download successfully, check your download यहाँ पे फोल्डर। मतलब दोस्तों आपको जो अकाउंट स्टेटमेंट है सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुका है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, अपना यहाँ पे वो जो फोल्डर है, जो फाइल है, फाइल को चेक करना पड़ेगा। तो चलिए हमसे क्या करेंगे, बैक आएंगे। बैक करने के बाद में हम ऐसे जब बैक आएंगे तो अपने यहाँ पे फाइल को इस तरीके से हम ओपन करेंगे। तो दोस्तों आपके फ़ोन में एक फाइल फाइल मैनेजर होगा, तो अपने फाइल मैनेजर को इस तरीके से ओपन करना। जैसे मेरा फाइल यहाँ पे है, हम इस पर क्लिक करेंगे। इसमें हम जैसे क्लिक कर देंगे तो अब आपको सिंपली पे डाउनलोड्स पे क्लिक करना। जैसे डाउनलोड्स पे क्लिक कर देंगे तो रिसेंटली में दोस्तों आपको यहाँ पे डाउनलोड्स होगा। यहाँ पे दोस्तों मेरा यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे अकाउंट स्टेटमेंट यहाँ पे डाउनलोड है। तो हमसे क्या करेंगे, जस्ट अभी अभी यहाँ पे डाउनलोड हो चु-, हो चुका है दोस्तों। अब इस पर क्लिक करेंगे, इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जितना भी स्टेटमेंट है इस तरीके से निकल जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे MICR code आपको कैसे पता करना है। सो दोस्तों जैसे आप इसको जूम करेंगे तो दोस्तों जब आप इसको जूम करेंगे तो आपका जो MICR code है यहाँ पे आपको मिल जाएगा। जैसे दोस्तों आपके यहाँ पे IFSC code है India post payment bank का, उसी तरीके से नीचे दोस्तों यहाँ पे MICR code है। सो दोस्तों MICR बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे कोड है। दोस्तों भविष्य में आपको इस कोड का नीड नीड पड़ सकता है। सो दोस्तों अगर आपको पता रहेगा तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। जैसे दोस्तों मेरा यहाँ पे MICR code यहाँ पे बाईस यहाँ पे सत्ताईस अड़सठ जीरो यहाँ पे इक्यावन यहाँ पे मेरा कोड है। तो इस तरीके से दोस्तों अपने MICR code को इजीली आप फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।